मैं हूँ पंकर और आपका स्वागत है हमारे शेनल स्मार्ट टेक कंप्यूटर्स ने आज का टॉपिक है वाट इस कंप्यूटर क्या है दोस्तों कंप्यूटर हमारी धोजमरा की जिन्दी का अभीन अंग है बिना कंप्यूटर का हमारा जीवन अधूरासा है तो आए जानते ह लेता है और प्रोसेस करते हुए हमें परिणाल के सबुख आर्पुट के रूप में प्रदान करता है दोस्तों कम्प्यूटर के ऐसा modern device है जो अनिक कारियों को काफी तेजी से और सरलत से करता है तेलिए अब हम बात करते हैं कम्प्यूटर के फूल फॉर्म के बारे में कम्प्यूटर का फूल फॉर्म क्या होता है C for common, O for operating, M for machine, T for particular, U for use for, T for technical, E for engineering and R for research दोस्तों आई जाने से में कम्प्यूटर की विससान, क्या होती है मैंने कम्प्यूटर की विससाओं को पांच भागों में केटेगराइज किया हुआ है फर्स्ट पॉइंट है, Automatic, Second Point Up, Passage Speed, Third Point, Securacy, Fourth Point, Large Storage Capacity and Last Point, Securacy दोस्तों अब हम बात करते हैं कम्प्यूटर के Importance देवारे में दोस्तों आज का कम्प्यूटर का यूग है बिना कम्प्यूटर का जीवन अधूरासा है फिर चाहें बैंक हो, हॉस्पिटल हो, रैलवे हो, एरफोर्स हो या फिर जीवत का मैदान, हर चुगर कम्प्यूटर का महत्तो है दोस्तों आज हमने जाना कम्प्यूटर क्या है कम्प्यूटर का फूल फूल फॉर्म क्या होता है Characteristics of Computers and Importance of Computers के बारे हमने आज जाना दोस्तों हमारा अगला टॉपिक होगा Generation of Computers जिससे हम अपने नेक्स वीडियो में कंटिनीव करेंगे दोस्तों मेरे चैनल को लाइक करें, सेर करें और पॉस्क्राइब करें थैंक्यू